में आँसू आ जाते हैं और वो अपनी सहेली पार्वती जी के पास रोते हुए जाती हैं और वो पार्वती जी को अपना सारा दुख बताती हैं और बोलती हैं कि उन्हें कभी भी माँ बनने का सुख नहीं मिल पाएगा। ये सुनते ही माँ पार्वती बोलती हैं लक्ष्मी जी से कि लक्ष्मी उदास ना हो, गणेश आज से तुम्हारा बेटा है और तुम जहाँ जाओगे गणेश तुम्हारे साथ रहेगा, तुम्हारा बेटा बनके। और तब से लेके आज तक लक्ष्मी जी जहाँ जाती हैं, गणेश जी उनके साथ रहते हैं। और ये भी माना जाता है कि गणेश जी गुड लक और बुद्धि के भगवान हैं और लक्ष्मी जी उन लोगों के पास ही रुकती हैं जिनके पास गुड लक और दिमाग होता है। इसीलिए हम शायद लक्ष्मी जी और गणेश जी के साथ में पूजा करते हैं। बोलो जय श्री लक्ष्मी गणेश।